असलाम अलेकुम वेवर्स आइम डॉक्टर हिना निशाद असिस्टेंट प्रोफिसर आफ तोश्वालजी करामत असेन मुस्लिंगर्स पीजी कॉलेज वेवर्स आज मैं अपने इस वीडियो में बीए वान सेमवन का सुष्वालजी का जो फॉर्स पेपर है इंट्रोड़क्शन तो सुष्वालजी उसके कुछ टॉपिक्स को कवर करने के कोशिश करूंगी इंशाद ला जो फॉर्स चाप्टर है वो है सुष्वालजी एंट्रो इसमें कुछ में मुख्य टॉपिक हैं सुष्वालजी, common sense, sociology and common sense, science, sociology as a science जैसा कि हम जानते हैं सुष्वालजी की अगर हम बात करें तो सुष्वालजी जो हैं दो शब्दों से मिलके बना हुआ है सुष्वालजी जो अस्तित्व में आया वो 1838 में आया अकरस कॉंट जो है father of sociology कहलाते हैं उन्होंने इंपासाइस किया था इस चीज के ओपर कि that is the study of society in a scientific way sociology दो शब्दों से मिलके बना socius, societus कह सकते हैं यह latin भाशा से लिया गया है language से society और दूसरा logos यानि की Greek भाशा से लिया गया है study or science, समाज का शास्त्र so sociology is the science of human society, sociology एक ऐसा विश्य है समाज शास्त्र जो की human society यानि की समाज में रहने वाले विक्तियों का अध्यान करता है लेकिन वो अध्यान जो है वो किस तरह का होना चाहिए scientific तरीके से विज्ञानिक तरीके से वो अध्यान होना चाहिए तब ही वो उसका मेहदुए है मैकस वेवर ने डिफाइन कियाता, sociology is the study of social action जो समाज शास्त है वो समाज में जो समाजिक रियाए होती है उसका अध्यान करता है मैकाइवर ने कहाता कि sociology is the study of social relationship यानि कि समाज में विक्तियों के बीच में आपस में जो relationship यानि कि सम्मन्द पाया जाता है उसका अध्यान करता है sociology पार्क और बरकेस ने कहाता, sociology is the science of collective behavior सामुगीक जो वहवार है उसका अध्यान करता है दर्काइम ने कहाता कि sociology is the study of collective representation सामुगीक प्रतिमिधान की तो यहाँ पर यह हम देखते हैं कि समाज शास्त्र को समाज शास्त्रियों ने अपने अपने तरीके से समझाने की कोशिश की और in short हम कह सकते हैं कि समाज शास के अंतरद हम समाजिक क्रियाओं का, समाजिक संबंदों का, सामुगीक वहवारों का और सामुगीक प्रतिमिधान का इन सब चीजों का अध्यान करते हैं अगर हम देखें सोशोलोजी किस तरह से हमारे 1838 में आया बट यह एक ऐसे विश्चे के रूप में जो है अलग-अलग वेस्टिन देशों में यह आया सबसे पहले और वहां पर इसकी जो टीचिंग as a subject के रूप में स्टार्टिंग रूप में स्टार्टिंग युनाइट अलग-अलग देश है जहां पर अलग वर्षों में पढ़ाया जाना शुरू आज और शोशोलोजी कि क्या विशेष्टा है इसको हम देख लेते हैं कि स्टार्टिंग जो है वह एक समाज के बारे में अधियन करता है और साइंटिएफिक तरीके साथियन करता है तो यह पर स्नालिटी डवलपेंट और हीमन बीम कि एक विक्ति के विकास में यह विशह बहुत जादा महतव पूरूरोड प्ले करता है क्योंकि इस विशह के अंतिक पर एक जितने भी topics के बारे में आप पढईगे इन रलेशनशप के बारे में ओर अधिन किया गया है. यह प्ताया गया है तो यह कही ना कही विक्ति का अविक्तत्व है और उसके विकास में बहुत महतु हो पूर रोल प्लेखता है. It is helpful to understand the society and their problems क्योंकि scientific तरीके से अधियन कर रहा है तो एक प्रॉपर तरीके से पता लगता है कि हमारा समाज कैसा है और क्या-क्या चीज़ें हैं और क्या चीज़ें हैं और क्या उनकी समाज में रहने वारे लोगों की समझ आएंगे हैं तो यह इसकी प्रॉब्लम्स को डिटेक्ट करने में हलफुल है क्योंकि एक प्रॉपर साइंटिफिक तरीके साथ दियन करता है तो इसमें जो भी प्रॉब्लम्स हैं से रिलेटेट कितने लोगों को कितने लोग, how many people are facing problem of poverty, beggary, unemployment, all this thing, many much more thing तो वो जब चीज़ें एक प्रॉपर तरीके साथ आपको डेटा मिल जाता है यह भी बहुत बड़ा बेनेफिट है साथ एक बहुत बड़ा बेनेफित है साथ एक बहुत बहुत बड़ा बेनेफित है तो इससे क्या होता है हमारे देश के वकास में भी यह विशह एक में है तो वह पूण भूणी का अन्ना भाता है और जाहिर से बात है कि यह सोश्यालोजी एज़ेशन है क्योंकि सोश्यालोजी विशह टीचिंग में बहुत जादा पॉपिलर है बहुत जादा स्टूडेंट्स का यह एक फेवरेट सब्जिक्ट है तो यह एक प्रफेशन के तौर पर बहुत जादा यूसफुल है धिखिट्ता है और रूसे विशंगोराई एंहरे अमारी सन्स्कृति को Wid RIGHT अर्शाना के सरिभादी के बारे में भीविवन जगाओं की लिवव राजियों की सन्स्कृति के बारे में पढ़ते हैं तो जिससे पथह आए कुछ लोग अपनी संस्कृति को भूल चुके हैं तो इसको पंड़ने के बाद लगता है कि हाँ वाकर ही में हमारा एक बहुत इनरिच कल्चर है ने देश का तो इसको हमें इसको अपनाय रखना चाहिए तो इस तरह से यह इसके फीचर हो गया फिर अपने के बात करते हैं तो क्या है कॉमनस्स की चाहिए अपनासर्फ इंडविज्वल डिविज्वल तोली इंडविज्वल जो के हम रोज मर्रा की जिंदगी में देखते हैं तो आज पास कुछ लोगों को देखने के पात और या फर कोई आप उसके अक्वार्डिंग जो है, जो भी आप एक सोच अपनी डेवलब कर लेते हैं, that is common sense और यह आपके सोच करने जा रहहे हो तो इसमें बड़ा इंपॉटन होता है कि अस्यूपिक से रिलेट्टॉ जो भी आपकी है जो भी आपकी बरीकल्बना है, जो आप सोचते हो, जो अपकी थिंकिन के उसमें होता है लेकिन यह बिल्कुल क्योंकि इसमें साइंटिफिक नहीं है यह नौन साइंटिफिक फिनॉमेना है और क्योंकि यह बेस्ट होता है आपके बिलीफ्स पे ट्रडिशन्स पे प्रडूसर्स यानि कि आपके जो पूर्वाग रहे हैं और किसी भी छीज़ के पीछे क्या कौज एन एफेक्ट है उसके रिलिश्टिफ को बताने में भी यह असफल है और इस तरह से जो भीन कॉमन सेंस के बीससें जो जो भी नौलज मिलती है जो ग्यान प्राप्त होता है उसको हम जेंरलाइज नहीं कर सकते हैं उसका समाने करण कर सकते हैं फिर उसके बाद common sense versus sociology है तो यह इसके differences है तो basically आप क्या है कि आपस में एक जब sociology की बात करते है तो बहुत जादा उसमें objectivity होती है उसमें theories होती है systematic तरीके सद्धिन क्या जाता है जब कि हम common sense कहते है तो बस आपने आपने जो भी एक सोच रखा है या आपने चार लोग वो देखा उसके बाद कोई भी आपने अपना जो भी आप धाडना या आप विचार बना लेते हैं तो यह आपस भी अगा देखा जाए तो यह आपस भी देखा जाए तो there is a no relationship between the common sense and sociology कोई भी relation नहीं लेकिन कभी-कभी यहाँ पर मैं एक बात जरूर कहना चाहूँगी कि कई बार हम common sense के basis पर कुछ चीज़े कुछ विचार रखते हैं और वो sociology में जब एक proper तरीके सद्धिन होता है तो वो सही थापत होता है तो यह एक कह सकते है कि अवे इसा हो गया पॉसिवल एक exception भी हो सकता है कभी-कभी और कभी गलत भी सापित हो सकता है लेकिन आम इसको एक चीज़ नहीं इसमें आपसमें कोई बस यह सबसे important लिए साइंस के अगर साइंस के क्यूंकि वकर हम कहते है कि साइंस के चाहिता है अगर हम physics का कर रहे है physics के लाप में करेंगे chemistry है तो chemistry chemicals के ओपर करेंगे medical science है medicine से related experiments होते है other experiments classified and then what cause-effect relationship and then this matter and all like universalization generalization और वही भी रिजल्स उसके निकलते हैं तो उसकी होगी आप पर गुछी चीज चीज होती है और उसके बाद उसकी ठीरी बनाई जाती है और इस तरह से जो भी साइंस का एक पूरा प्रोसेस है उसमें हम उसके बेसे से क्या करते हैं प्रणाटरी रहा है कि स्षियोलजी जो वेक्दियों का अदियन है वेक्दियों के वारे में तो क्या इसे अम विज्ञान के शेडी में रखेंगे या नहीं रखेंगे तो यह पर अप अप्रप्र कर लेते हैं हम जली से कि ऑब्सरवेशन होता है साइंस में अगर हम सोशल रिसर्च करते हैं तो वहां पर भी हम उब्सरव करते हैं जीजों को देखते हैं बहुत इंपॉर्टेंट है यह बात लग है कि हम अपनी सोसाइटी के प्रतेग व्यक्ति को नहीं लेकिन जितने लोगों पर हम एक तरह से एक्सपरिमेंट कर रहें सब करते हैं जनित्यग करें इखिजब καते हैं और भी कई स्टेप्स और यह होता है इसके बाद जो रिसाटेश होती हैं इसी बहुत बाप पर बाद किसी भी चीज कह हो रही है इसके क्या causes हैं और इसके क्या effects हो सकते हैं वो सब relationship in sociology में और science में तो होता ही होता है और अब उसके बाद जो नियम होते हैं विज्ञान के वो सब जगा पाया जाते हैं अगर जिसे water है H2O है, H2O से मलता है तो ऐसा नहीं कि इंडिया में water का formula है H2O है और अमेरिका में कुछ और formula है तो sociology में भी अगर हम कहते हैं कि family, इंडिया में family पाई जाती है तो obviously अमेरिका में भी और tribes में भी हर जगा परिभार पाया जाते हैं तो यानि कि universalization है, यहां सारव भामी की करण है जो भी हम social science के research करते हैं उसको हम generalize भी कर सकते हैं जैसे science में हम कह सकते हैं कि हाँ इस तरह से अगर आप सत्त की बात करते हैं, truth की बात करते हैं, अगर हम मानदारी की बात करते हैं अगर हम efforts की बात करते हैं, मेहनत की बात करते हैं, यह सारे सद्धानतों की हम बात कर रहे हैं, तो यह सद्धानत ऐसा नहीं है कि इंडिया में लागू होगा और अमेरिका में लागू नहीं होगा, obviously the same principle will be applied in every place, so यहां पर भी हम कर सकते हैं generalize, theories, बहुत ज़्यादा theories बनी हैं social sciences में, जैसे कि आप देख लीजे, संस्कृती करण, या फिर पश्यमी करण, बहुत कॉमन से, सार्वबहमी की करण, स्थानी करण, बहुत चोटी-चोटी theories हैं, जो research के बात बनी हैं, तो फिर हम यहां पर यह देखते हैं, कि जो भी theories हैं, या जो research होते हैं, उसके basis में हम भ साइन्स में रख सकते हैं, बट थोड़ा से इसमें एक ही difference है, सबसे इंपोर्ट कि आप साइन्स जो होता है, जादा एकुरेट होता है, जादा एकुरेसी पाए जाती है, क्योंकि वह बस्तूओं भी हो रहा है, तो चीजे उसमें डिफर कम करती हैं, बट शोशल साइन्स का समाज का बग्यान है, तो मुझे लगता है कि आज के इस टॉपिक में आपने काफी अच्छे से समझा होगा, नेक्स फीडियो में और भी टॉपिक्स को कवर करेंगे, और इस तरह इसके questions और अपनी writing practice और understanding दोनों चीजों का आप सब लोग ज़रूर इंप्रूफ करें, और मैं आखर में यह मैंने कोड किया है कि if you fail never give up, because fail means for stamp in learning, खलाम साप का है, तो हमेशा हमें कोशिश करते जाने चाहिए, और मैं यहाँ पर स्टुडिंट्स तो हैं ही, उनके लिए हैं ही, बट और भी लोग इसको देख सकते हैं, समझ सकते हैं अपने, तो इस दूआ के साथ क कि हम सब को आला कामियाबी और कुछ ही अदा करें, आमीन, ओके, थाइंक यू, थाइंक यू, थाइंक यू सो मच